हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको class6 का तेरहवां पाठ रहीम के दोहे पढ़ा रही हूँ। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। क्षमा बड़न को चाहिए छोटन को उत्पात, का रहीम हरि को घट्यो जो भृगु मारी लात। सबसे पहले आप शब्दार्थ देख लीजिए। क्षमा मतलब क्षमा करना, फॉरगिव करना। वड़ेन मतलब बड़े, और छोटन का मतलब होता है छोटे। उत्पात मतलब शरारत, शैतानी। हरि मतलब भगवान विष्णु। घटे मतलब कम होना, और भृगु मतलब भृगु ऋषि। तो पहले मैं आपको दोहे का सरल अर्थ बताऊंगी और उसके बाद भावार्थ बताऊंगी। क्षमा बड़न को चाहिए, रहीमदास जी कह रहे हैं कि क्षमा मतलब क्षमा, बड़े यानी बड़े, बड़े व्यक्तियों को चाहिए, बड़े व्यक्तियों को क्षमाशील होना चाहिए, उन्हें दूसरों की गलतियों को माफ़ कर देना चाहिए। छोटन को उत्पात, और जो उत्पात करना है, शैतानी करना है, वो छोटे लोगों को ही शोभा देता है। अब इसी बात को रहीमदास जी ने एक एग्जाम्पल से समझाया है। का रहीम हरि को घट्यो। बच्चों ये एक स्टोरी है। एक बार क्या होता है कि जो भृगु ऋषि हैं वो गुस्से में आके क्या है, भगवान विष्णु के छाती पर लात मार देते हैं, लेकिन भगवान विष्णु को बिल्कुल भी क्रोध नहीं आता, उनको बिल्कुल भी गुस्सा नहीं आता, बल्कि वे मुस्कुराते रहते हैं। और उन्हें बल्कि भृगु ऋषि की चिंता होती है कि उनके पैरों में कहीं चोट तो नहीं लग गई। ठीक है, तो का रहीम हरि को घटे, तो रहीमदास जी कह रहे हैं कि भगवान विष्णु का इसमें क्या घट गया, मतलब उनका क्या कम हो गया। जो भृगु मारी लात, जब भृगु ऋषि ने उनको ही छाती पर जब लात मारी थी, तब भगवान विष्णु का प्रभाव कम नहीं हुआ, बल्कि उन्होंने उसे माफ़ कर दिया। ठीक है, इसीलिए उनकी उदारता के कारण उन्हें नारायण कहा जाता है। तो बच्चों इस दोहे में क्या बताया गया है कि बड़े व्यक्तियों को क्षमाशील होना चाहिए, उन्हें दूसरों की गलतियों को माफ़ कर देना चाहिए। ठीक है, अब इसका भावार्थ देखिए। रहीमदास जी कहते हैं कि बड़े व्यक्तियों को क्षमाशील होना चाहिए, क्योंकि क्षमा करना उनका बड़प्पन है, जबकि शरारत और उद्दंडता करना छोटों को ही शोभा देता है। बड़े व्यक्तियों का बड़प्पन क्षमा करने से छोटा नहीं होता। जिस प्रकार भृगु ऋषि ने विष्णु जी की छाती पर पैरों से प्रहार किया, तो विष्णु जी ने उन पर क्रोध न करके चिंता व्यक्त की कि उनके पैरों में चोट तो नहीं लगी। इस प्रसंग से विष्णु जी का प्रभाव कम नहीं हुआ, उन्होंने भृगु ऋषि को क्षमा कर दिया। विष्णु जी की उदारता के कारण ही वे नारायण कहलाए जाते हैं। अब आगे का दोहा देखिए। तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियहि न पान, कही रहीम पर काज हित, संपत्ति संचय ही सुजान। तो सबसे पहले शब्दार्थ देख लीजिए। तरुवर मतलब पेड़, सरवर मतलब तालाब, और पिए ही मतलब पीता है, पर मतलब दूसरों के, काज मतलब काम, और हित मतलब भलाई, संचय मतलब इकट्ठा करते हैं, एकत्र करते हैं, सुजान मतलब विद्वान, सज्जन लोग। देखिए सरल अर्थ देखिए पहले। तरुवर फल नहीं खात है, तरुवर मतलब पेड़, पेड़ अपने फल खुद नहीं खाते हैं, खात है मतलब खाते हैं। सरवर मतलब तालाब, पिए यानी पीते हैं, न यानी नहीं, और पान मतलब होता है पानी, कि तालाब अपना पानी खुद नहीं पीता है, वह दूसरों को ही देता है। कही रहीम पर काज हित, रहीमदास जी कहते हैं कि सुजान मतलब सज्जन व्यक्ति, संचय मतलब इकट्ठा करते हैं, संपत्ति मतलब धन दौलत, किसके लिए इकट्ठा करते हैं? पर काज हित, पर यानी दूसरों के, काज यानी काम के लिए, हित मतलब भलाई के लिए। जो सज्जन व्यक्ति होते हैं वे लोग अपनी संपत्ति इकट्ठा करते हैं, पर किसके लिए करते हैं? दूसरों की भलाई के लिए। बच्चों इस दोहे में शिक्षा है कि हमें परोपकारी बनना चाहिए। परोपकार का मतलब होता है दूसरों की भलाई के लिए काम करना। इसीलिए उन्होंने दो लोग, दो चीज़ों का उदाहरण दिया है रहीमदास जी ने, पेड़ का और तालाब का। ठीक है, अब आप भावार्थ देखिए। रहीमदास जी कहते हैं कि जिस प्रकार पेड़ अपने फल स्वयं नहीं खाते और तालाब अपना पानी स्वयं नहीं पीता, ये दोनों दूसरों के ही काम आते हैं, उसी प्रकार सज्जन पुरुष भी धन का संचय अपने लिए नहीं करते, वे परोपकार के लिए संचय किए हुए धन का प्रयोग करते हैं। सज्जन लोग अपना धन दूसरों की सहायता में लगाते हैं, अतः हमें परोपकारी बनना चाहिए। आगे का दोहा देखिए। रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजे डारी, जहाँ काम आबे सुई कहा करे तलवारी। पहले शब्दार्थ देख लीजिए। बड़ेन मतलब बड़े और लघु का मतलब होता है छोटे, डारी मतलब तिरस्कार करना, अपमान करना, तलवारी मतलब तलवार। पहले सरल अर्थ देखिए।
रहीमन देख बड़न को, रहीमदास जी कह रहे हैं कि देख बड़े को, बड़े लोगों को देखकर, मतलब बड़े कौन, पैसे वाले लोग, वो को देखकर, लघु न दीजिए डारी, लघु मतलब छोटा, छोटे लोग, न दीजिए डारी यानी उनका अपमान नहीं करना चाहिए। डारी मतलब अपमान करना, कि छोटों का अपमान नहीं करना चाहिए। यदि हमारी दोस्ती पैसे वाले बड़े लोगों से हो जाती है तो छोटे लोगों का अपमान नहीं करना चाहिए। अब इसी बात को रहीमदास जी ने एक एग्जाम्पल से समझाया है। उन्होंने सुई और तलवार का एग्जाम्पल दिया है कि जहाँ काम आवे सुई, कि जहाँ पर काम आवे यानी आती है सुई, कहा करे तलवारी, तलवारी मतलब तलवार, वहाँ तलवार काम नहीं आती। सुई का काम सुई कर सकती है और तलवार का काम तलवार ही करती है। सुई बच्चों कपड़े सिलने के काम आती है और तलवार युद्ध में काम आती है। तो सुई की जगह तलवार नहीं ले सकती और तलवार की जगह सुई नहीं ले सकती है, क्योंकि हर चीज़ का एक महत्व है। सुई कितनी छोटी होती है पर उसका भी महत्व है, क्योंकि वो कपड़े सिलने के काम आती है। अब इसका भावार्थ देखिए। रहीमदास जी कहते हैं कि धनी व्यक्ति के संपर्क में आने पर छोटे लोगों को छोड़ देना उचित नहीं है। जिस प्रकार सुई का काम तलवार नहीं कर सकती, उसी प्रकार जीवन में किसी की भी ज़रूरत पड़ सकती है। इसीलिए हमें किसी भी इंसान को छोटा नहीं समझना चाहिए। इस दोहे के माध्यम से रहीमदास जी समझाना चाहते हैं कि इस संसार में हर छोटी और बड़ी वस्तु का अपना महत्व है। आगे का दोहा देखिए। बिगड़ी बात बने नहीं लाख करो किन कोय, रहीमन बिगड़े दूध को मथे न माखन होए। सबसे पहले शब्दार्थ देख लीजिए। बिगड़ी मतलब बिगड़ी और कोय मतलब कोई, मथे मतलब मथना और माखन बोलते हैं मक्खन को, बटर को। ठीक है, पहले इसका सरल अर्थ देखिए। बिगड़ी बात बने नहीं, रहीमदास जी कह रहे हैं कि एक बार अगर कोई बात बिगड़ जाती है, लाख करो किनको, लाख मतलब लाख कोशिश करने के बाद भी वह बात फिर से बन नहीं सकती है। जब हम बिना सोचे विचारे कोई काम करते हैं या बिना सोचे समझकर कोई व्यवहार करते हैं, हम उसको फिर से कोशिश करें कि वो ठीक हो जाए तो वो नहीं होता है। अब इसी बात को उन्होंने एक एग्जाम्पल से समझाया है। उन्होंने दूध का एग्जाम्पल दिया है। रहीमन बिगड़े दूध को, जब दूध फट जाता है ना तो मथे ना माखन होए, मथे यानी मथना, न माखन मतलब मक्खन, कि जब दूध फट जाता है तो आप कितना भी कोशिश करो उसको मथने की, पर उससे बटर मक्खन नहीं निकलता है। ठीक है, अब इसका भावार्थ देखिए।
रहीमदास जी कहते हैं कि मनुष्य को सोच समझकर व्यवहार करना चाहिए। जिस प्रकार एक बार दूध फट जाने पर लाखों कोशिशों के बाद भी उससे मथकर मक्खन नहीं निकाला जा सकता, उसी प्रकार बिना सोचे समझे किए हुए बिगड़े काम को दोबारा सुधारना कठिन होता है। अतः हमें सभी काम सोच समझकर करना चाहिए। आशा करती हूँ आपको दोहे समझ में आए होंगे। आगे के दोहे मैं आपको दूसरे वीडियो में पढ़ाऊंगी। धन्यवाद।